अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टेली प्राइम के इस अध्याय में आप जानेंगे बिल वाइज एंट्री ओप्शन के अंतरगत आने वाली एजिस्मेंट की मेथड न्यू रिफरेंस के बारे में इससे पहले वाली वीडियो में हमने आपको विस्तार से बिल वाइज एंट्री के बारे में बताया था साथ ही ये भी बताया था कि इसके अंतरगत एजिस्मेंट की चार मैथड्स होती हैं न्यू रिफरेंस, अगिंस्ट रिफरेंस, एडवांस और आन अकाउंट इस वीडियो में आज हम इन ही में से न्यू रिफरेंस के बारे में बताएंगे बाकी मैथड्स के बारे में आगे की वीडियोस में बताएंगे तो चलिए शुरू करते हैं हमने राज एलेक्ट्रानिक्स से 1 अप्रेल 2021 को सोनी टीवी 20 इंचस के दो नग 21,000 रुपए प्रती नग के हिसाब से उधार खरीदे जिसका बिल नंबर है 311 सप्लाइर ने माल देते समय हमसे कहा कि इस बिल का पेमिंट आपको 30 दिन बाद यानी एक मैई को करना है पहले से ही बना ली है तो चलिए अब ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड कर लेते हैं सबसे पहले हम सप्लाइर इंवोईस नंबर में सप्लाइर का बिल नंबर 311 टाइप कर रहे हैं यहाँ डेट में सप्लाइर के बिल की डेट टाइप करेंगे यहाँ पर पार्टी का नाम सप्लाइक करेंगे यहाँ पर्चस अकाउंट सेलेक करेंगे यहाँ हमें स्टॉक आइटम सेलेक करना होगा अब जैसे ही हम क्वांटिटी और रेट डाल कर एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे एक्सेप्ट के छोटी विंडो आने के पहले बिल वाइस डिटेल्स की स्क्रीन दिखाई पड़ेगी जिसमें मैथड ओफ अज्जेस्मेंट के अंतरगत चार ओप्शन्स अडवांस, अगेंस्ट रिफरेंस, न्यू रिफरेंस और आन अकाउन्ट दिखाई दे रहे हैं इन्ही चार ओप्शन्स के माध्यम से हम बिल वाइस अकाउन्स मेंटेन करते हैं एक-एकर के हम इन चारों ओप्शन्स को समझेंगे ध्यान रखें ये चारो options हमें sell, purchase, receipt, payment, journal, debit note और credit note vouchers में entry करते समहें मिलते हैं यहाँ पर एक खास बात ध्यान रखें कि कई बार voucher बनाते समय F11 यानि company features में enable bill wise entry option enable यानि yes होने और सभी legends में maintain balance bill by bill yes होने के बाद भी ये चारो options दिखाई नहीं देते हैं यानि कि bill wise details की screen नहीं आती है तो ऐसी इस्थिती में आपको voucher screen पर रहते हुए F12 प्रेस करना होगा ये देखिए यहाँ configuration में use default bill wise details for bill allocation yes होगा उसे no कर दें और control A से इस configuration को accept कर लें और enter प्रेस करके आगे बढ़ें ऐसा करते ही चारो options आ जाएंगे तो चलिए इन चारो options में से इस वीडियो में new reference को समझ लेते हैं जैसा कि इसका नाम है new reference, new का मतलब है नया और reference का मतलब यहाँ है bill या invoice इस तरह से new reference का मतलब हुआ नया bill जब भी हमको अपने supplier से कोई नया bill मिलता है और हम उसकी telemetry करते हैं या फिर जब हम अपने customers को माल बेचते समय कोई नया bill बनाते हैं तो उस समय prior new reference option को select करते हैं और यही कारण है कि purchase और sales voucher में by default new reference ही selected रहता है आने ऐसी परिस्थितियां कौन सी हैं जिसमें हम new reference की जगह दूसरी adjustment method से लेक करते हैं यह आगे की वीडियोस में बताएंगे यह यहाँ पर हम new reference को से लेक करते हुए आगे बढ़ गए हैं यह supplier का वो ही bill number आ रहा है जो हमने पहले type किया था enterprise करके आगे बढ़ें due date या credit days में supplier ने हमें जितने दिन की उधारी पर या माल दिया है उतने दिन type करें या जिस तारिक पर payment करने को कहा है वो तारिक type करें हम 30 type करके enterprise कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही तारिक अपने आप आ गई है इसके बाद enterprise करते हुए इस voucher को accept कर लेते हैं इसी तरह हमने कुछ खरीदी और की है जिनके entry भी हमने tally में कर ली है इस वीडियो में हम आपको जो समझा रहे हैं उसके अनुसार आपको काम करने में सुविधा हो उसके लिए नीचे description में हम एक PDF दे रहे हैं आईए अब हम आपको new difference के साथ एक sales voucher भी बना कर बता देते हैं हमने azar tv को 1 अप्रेल 2021 को sony tv 20 inches के दो नग 25,000 रुपे प्रती नग के हिसाब से उधार बेची कस्टमर को माल देते समय हमने उसे कहा कि इस बिल का payment आपको 10 दिन में करना है अब हमने कस्टमर का बिल बनाना शुरू किया यह देखिए bill wise details में यहाँ भी new reference selected है और हमें यही चाहिए हम enterprise करके आगे बढ़ रहे हैं ध्यान दे याद वही number आ रहा है जो हमारे bill का है enterprise करके आगे बढ़ते हैं देखिए due date या credit days में पहले से ही 15 days लिखा आ रहा है इसका कारण यह है कि हमने अपने सभी customers के ledgers बनाते समय default credit period में 15 days टाइप किया हुआ है अब चूंकि हमने यह माल रहा को 10 दिन की उधारी पर दिया है इसलिए हम यहाँ पर 10 टाइप कर देते हैं यहाँ इस बात का ध्यान रखें कई बार Tally के educational version में काम करते समय परिशानी आती है यहाँ due date पर cursor नहीं जाता है यानि cursor name वाले options से सीधे amount वाले option पर चला जाता है और हम manually days type नहीं कर पाते तो ऐसी इस्थिती में आपको party के लेजर में alteration करके default credit period में type किये हुए days हटाना होंगे तभी आपका cursor due date पर रुकेगा और आप manually days type कर सकेंगे अब enterprise करते हुए इस voucher को accept कर लेंगे चार्ट में बताए अनुसार पहले sales bill की entry हमने आपको करके बता दी और इसी तरह आखिरी bill को छोड़ कर बाकी सभी sales vouchers की entries भी हमने टैली में कर ली है यहाँ पर एखास बात बता दें जब हमने आखिरी bill बनाना शुरू किया और जैसे ही हमने party का नाम select करके enterprise किया देखिए नीचे एक warning आ रही है जिसमें लिखा है कि आप जिस party का bill बना रहे हैं उसके दो bill पहले से ही outstanding है याने की बकाया है और उनकी payment की due date निकल चुकी है अब आप चाहें तो customer को माल दें या ये कहकर वापस कर दें भाई पहले के bill overdue हो चुके हैं क्रप्या आप उनका payment कर दें तभी हम आपको माल दे सकेंगे यदि आप overdue के बाद भी bill बनाना चाहते हैं तो keyboard पर कोई भी key press करें हम enter press करके आगे बढ़ रहे हैं इसके पहले वाली वीडियो में हमने detail में bill wise entry option के बारे में बताया था और इस वीडियो में हमने bill wise entry में method of adjustment के अंतरगयत आने वाले new reference के बारे में बताया इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको advance और against reference के बारे में बताएंगे इस वीडियो में बस इतना ही धन्यवाद कर दो